Welcome to exam Tak. आज और जीके का एक बहुत ही तगड़ा प्रैक्टिस सेट है। ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं, आपको सारे के सारे साथ में अटेम्प्ट करने हैं। लास्ट में अपना स्कोर ज़रूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। एंड ये जो प्रैक्टिस सेट है ये दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल का प्रैक्टिस सेट है। बट अगेन बता दूं, एसएससी एग्जाम ले रही हैं तो एसएससी के अदर एग्जाम के लिए भी आने वाले टाइम में CPO, stenographer, even CGL, CHSL के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा। सो क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन हाँ, अगर कोई दिल्ली पुलिस का स्टूडेंट है then ज़रूर से इस प्रैक्टिस सेट को लगेगा। ट्वेंटी क्वेश्चन है यहाँ पर और बहुत ही अच्छा प्रैक्टिस सेट है। आपको सारे सॉल्यूशन में एक साथ में दूंगा, लेकिन हाँ, पहले क्वेश्चन जैसे स्क्रीन पे अपीयर हो एंड जैसे ही ऑप्शन दिखे आपको वीडियो पॉज करके अपना आंसर सोचना है, उसके बाद कमेंट करना है एंड लास्ट में आपको पीडीएफ का भी बता दूंगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा है? निम्नलिखित मुगल बादशाहों में से किसे शाह ए बेखबर के नाम से जाना जाता है? यानी कि शाह ए बेखबर अगर बात की जाए तो इनको ये हैं आपके पास में चार ऑप्शन इसी तरह से दिख रहे हैं। यहाँ पर अगर बात किया बहादुर शाह जो हैं ये बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ये हैं चार ऑप्शन एंड यहाँ पर जो है थर्टी टू परसेंट लोगों ने करेक्ट ऑप्शन किया है। बहादुर शाह अगर बात किया सत्रह सौ सात से सत्रह सौ बारह तक ये जो है इन्होंने शासन किया था, ये आपको याद रखना है। एंड यहाँ पर अगर बात की जाए औरंगजेब के बाद में यही बने थे। और यहाँ पर इन्होंने अगर बात की जाए, इनकी बात की जाए तो यहाँ पर ये जो है ना उपाधि और पुरस्कार देने के लिए सभी दलों को खुश रखते थे, तो इसलिए इनको जो है शाह ए बेखबर कहा जाता था। ये नाम इनको खफ़ी खान ने दिया था। इम्पोर्टेंट मुगल बादशाहों की बात की जाए अगर तो सबसे पहले बाबर से स्टार्ट करना है आपको पंद्रह सौ छब्बीस से तीस तक। उसके बाद हुमायूं आया था, ठीक है, तीस से अगर बात की चालीस तक एंड उसके बाद अगर बात किए पचपन छप्पन में वापस आया था, ठीक है, एक साल के लिए। फिर इसकी डेथ हो गई थी सीढ़ियों से गिरने के बाद में। उसके बाद अगर बात की जाए तो यहाँ पर आए थे अकबर, आपको याद रखना है, ठीक है, पंद्रह सौ छप्पन से ही ये सोलह सौ पाँच तक रहे थे, ठीक है। उनके बाद अगर बात की जाए आपको याद रखना है तो जहांगीर, शाहजहाँ, उनके बाद औरंगजेब और उसके बाद ये बहादुर शाह और उसके बाद काफ़ी सारे आए। अठारह सौ सत्तावन में लास्ट मुगल बादशाह थे बहादुर शाह जफर, या फिर उनको सेकंड भी कहते हैं, थर्ड कहते हैं I think, है ना। निम्नलिखित में से किस प्रसिद्ध व्यक्ति के जन्म पर दो हज़ार चौदह में सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत की? सांसद आदर्श ग्राम योजना जो है आपको पता होगा दो हज़ार चौदह में शुरू की गई, किसकी जयंती पर की गई? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है आपके पास में। जेपी नारायण बिल्कुल सही है, जयप्रकाश नारायण के जयंती पर ये शुरुआत की गई थी दो हज़ार चौदह में। अब इसके तहत क्या था कि हर एक सांसद को, जो भी सांसद हैं लोकसभा में, उनको जो है दो हज़ार उन्नीस तक तीन गांवों को एक आदर्श मॉडल के तौर पर तैयार करना है और दो हज़ार चौबीस तक पांच और गांव यानी कि टोटल आठ गांव जो हैं उनको तैयार करना है जो कि मॉडल की तरफ हो। तो इसीलिए इसका नाम है सांसद आदर्श ग्राम योजना दो हज़ार चौदह में शुरू की गई थी जेपी नारायण की बर्थ एनिवर्सरी पे। जेपी नारायण अगर बात की जाए तो इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में भी हिस्सा लिया था, यानी कि आज़ादी के लिए भी इन्होंने जो काफ़ी ज़्यादा हिस्सा लिया था। उसके बाद इंडिया आज़ाद होने के बाद भी 1970-71 में इन्होंने इंदिरा गांधी के खिलाफ बहुत भयंकर वाला प्रदर्शन किया था और इसके कारण इनको संपूर्ण क्रांति के लिए भी जाना जाता है। ठीक है, इनका नाम था संपूर्ण क्रांति। तो ये आपको याद रखना जेपी नारायण के बारे में। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, थर्ड क्वेश्चन, पानीपत का सेकंड युद्ध किसके बीच में हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट एंड काफ़ी इजी सा क्वेश्चन है। अकबर और हेमू के बीच में हुआ था पानीपत का द्वितीय युद्ध। पानीपत के तीनों युद्ध आपको याद रखने हैं। अभी मैं यहाँ पर आपको बता दूं, फर्स्ट वॉर की अगर बात की जाए तो ये हुआ था 1526 में इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में। फिर सेकंड अगर बात की जाए तो ये अकबर और हेमू 1556 में। फिर थर्ड अगर बात की जाए यहाँ पर तो ये हुआ था अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं के बीच में 1761 में। ये सभी एक सभी आपको याद रखने हैं, तीनों के तीनों युद्ध प्लस तराइन के दोनों युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे यानी ग्यारह सौ बानवे। ये फर्स्ट वाला था, ये सेकंड वाला था। यहाँ पर पृथ्वीराज की जीत हुई, यहाँ पर गौरी की जीत हुई थी। ये दोनों इंपॉर्टेंट युद्ध याद रखने हैं। बाकी मैं आपको अलग से भी वीडियो बना दूंगा इतिहास के इंपॉर्टेंट वॉर से संबंधित। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के भाग वन के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद का सही मिलाप है? तो यहाँ पर मैंने ये क्वेश्चन गलत कर दिया, बट बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, मैं आपको अभी बता दूंगा। एक्चुअल में भाग वन से क्वेश्चन पूछ रहे हैं। भाग वन में आर्टिकल एक से चार तक है, ठीक है। एंड यहाँ पर संघ और उसके राज्यों से संबंधित जानकारी दी गई है। EXAM TAK हिंदी डॉट कॉम पर इसके सभी नोट्स आपको मिल जाएंगे। अनुच्छेद वन में क्या कहा गया है? भारत राज्यों का संघ होगा, India state of union, union of state, ठीक है। तो भारत राज्यों का संघ होगा, ये कहा गया अनुच्छेद एक में। फिर अनुच्छेद दो में कहा गया है कि नए राज्यों की स्थापना हो सकती है। अगर बात की जाए अनुच्छेद तीन में तो यहाँ पर कहा गया है कि किसी भी अभी जो राज्य हैं उनकी सीमा में, नाम में, क्षेत्रफल में परिवर्तन किया जा सकता है। और अनुच्छेद चार में कहा गया है कि कोई बाहरी क्षेत्र को भी भारत में मिलाया जा सकता है, जैसे कि सिक्किम को उन्नीस सौ पिचहत्तर में मिलाया था। तो ये सब हैं, आपको याद रखना है। तो यहाँ पर अनुच्छेद एक में भारत राज्यों का संघ होगा, ये नहीं है तो ये नहीं हो सकता। और ये तो अनुच्छेद दो का है, लेकिन यहाँ पर अनुच्छेद तीन लिखा हुआ है, तो ना तो ये और ना सेकंड वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। बिल्कुल नौ परसेंट लोगों ने ही सही आंसर दिया है। और भारतीय संविधान में भी जो है बाईस भाग है, लेकिन टोटल सब भाग को भी मिला लिया जाए पच्चीस हो जाते हैं। बाकी आपको संख्या के हिसाब से बाईस भाग ही है अभी भी।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। विंबलडन 2022 महिला खिताब किसने जीता था? तो विंबलडन 2022 का महिला खिताब जीता है एलिना रिबाकिना ने। विंबलडन कहाँ पर होता है? लंदन में होता है, आपको याद रखना है। एंड ये ग्रास कोर्ट पे होता है, ठीक है। वैसे मैं इस पर अलग से वीडियो बना दूंगा। जब से अगर बात की जाए, जब साल के एंड में अभी जो है ना एक दो महीने में यूएस ओपन भी होने वाला, तो उसके बाद हम अलग से वीडियो बना देंगे, ये आपको याद रखना है। तो Elena Rybakina is the correct option. Kazakhstan की है एलिसा रिबाकिना एंड इन्होंने जो है ओन्स जुबोर को हराया तंजानिया की खिलाड़ी को। नेक्स्ट 2011 की जनगणना के अनुसार भारत किस राज्य में अनुसूचित जाति अगर बात करें एससी कम्युनिटी सबसे कम है? तो यहाँ पर आपको याद रखना है एससी जो है ना सबसे कम कहाँ पर है? नागालैंड में है, प्लस इसके अलावा अंडमान एंड निकोबार में एंड लक्षद्वीप में भी नहीं है, बिल्कुल यहाँ पर शून्य ही मान सकते हैं आप लोग। फिर अगर बात की जाए कि सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, तो आबादी के हिसाब से तो यूपी में सबसे ज़्यादा है, परसेंटेज के हिसाब से पंजाब में भी ये काफ़ी ज़्यादा मिलती है आपको, ठीक है। इसके अलावा अगर बात की जाए एसटी कम्युनिटी की, यहाँ पर किस स्टेट में बिल्कुल भी नहीं है एसटी कम्युनिटी, तो एसटी कम्युनिटी आपको पंजाब में नहीं मिलेगी, ठीक है, प्लस हरियाणा में भी नहीं मिलेगी एंड दिल्ली में भी नहीं मिलेगी। दिल्ली एनसी दिल्ली जो एनसीआर वाला इलाका ना, एनसीआर इन द सेंस की यहाँ पर एनसीटी की बात करें, केंद्र शासित प्रदेश की, एनसीआर एंड एनसीटी में फ़र्क है। तो यहाँ पर जो है दिल्ली एनसीटी में बिल्कुल नहीं मिलेगी आपको, पंजाब हरियाणा दिल्ली यहाँ पर आपको एसटी कम्युनिटी नहीं मिलेगी, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर Nagaland is the correct option. यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे नागालैंड में एसटी जीरो है बिल्कुल, केरला में है फिर भी, और यहाँ पर एसटी सबसे ज़्यादा 89% है नागालैंड में। बाकी जनसंख्या से संबंधित मैं अलग से वीडियो भी बना दूंगा, ये सब आपको पॉइंट्स याद रखना है। 2011 की जनगणना से काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे थे एमटीएस में भी। लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? बुक्स के ऊपर मैंने पोस्ट तो लिख दिए ऑलरेडी EXAM TAK हिंदी डॉट कॉम पर, वीडियो बनाना बाकी है, एक दो दिन में वीडियो भी आ जाएगा। आज फिलहाल वीडियो आने वाला EXAM TAK 2.0 पर इंटरनेशनल बॉर्डर को लेकर, ठीक है, इंपॉर्टेंट वीडियो वो भी जरूर से देख लेना आप लोग। तो यहाँ पर अगर बात किया लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम की, Nelson Mandela is the correct option. यहाँ पर ये रहे आपके सामने ऑप्शन, नेल्सन मंडेला ये सही ऑप्शन है। नेल्सन मंडेला को भारत रत्न भी मिल चुका है। दो ही ऐसे व्यक्ति हैं भारत जो भारतीय नहीं है और उनको भारत रत्न मिला, एक तो नेल्सन मंडेला और एक खान अब्दुल गफ्फार खान जो कि है पाकिस्तान के। इन दोनों को भारत रत्न मिल चुका है। नेल्सन मंडेला साउथ अफ्रीका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति बने थे एंड 2018 में इनकी डेथ भी हुई थी, ये आप लोग देख पाएंगे। 18 जुलाई को मंडेला डे भी मनाया जाता है, ठीक है, क्योंकि 18 जुलाई 2013 में इनकी डेथ हो गई थी आई थिंक, है ना, हाँ बिल्कुल। तो ये आपको याद रखना है। बाकी यही है कि इन्होंने जो है साउथ अफ्रीका में जो है रंग भेद की नीति के खिलाफ बहुत ही ज़्यादा प्रदर्शन किया, जिस तरह से इंडिया में गांधी जी ने किया था उस तरीके से। नेक्स्ट है बागुरुम्बा बोडो महिलाओं द्वारा प्रस्तुत लोक नृत्य जो है ये किस राज्य से संबंधित है? तो यही है बागुरुम्बा लोक नृत्य, ये पूछ ले क्वेश्चन डायरेक्ट बागुरुम्बा, then यही आंसर होगा असम। और यहाँ पर अगर पूछ ले बोडो महिलाओं द्वारा तो ऑब्वियसली ये आपको हिंट मिल गया असम ही होगा, क्योंकि हमने कुछ ही दिन पहले देखा है कि बोडो जनजाति असम से संबंधित है। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे ये जो है पूर्वोत्तर भारत में स्वदेशी बोडो जनजाति का लोक नृत्य है। और यहाँ पर जो है ये सब कुछ हैं डिटेल्स महिलाओं द्वारा किया जाता है एंड ये सब, तो ये आपको याद रखना बस। असम के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो है नेशनल पार्क वगैरह आपको याद रखना है, कौन से कौन से हैं। रायमोना नेशनल पार्क है, ठीक है, डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क है, मानस है, काजीरंगा है, ओरांग नेशनल पार्क है, ठीक है, ये सारे के सारे नेशनल पार्क आपको याद रखना है। उसके अलावा अगर बात की जाए दिसपुर यहाँ की राजधानी है, हाँ गुवाहाटी में है कामाख्या देवी मंदिर, ये कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। सो कामाख्या देवी मंदिर यहीं पर है, यहीं पर अम्बुबाची का मेला भी लगता है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा असम में ही अगर बात की जाए उमानंद मंदिर भी है मयूर आइलैंड पे, एंड इसके अलावा माजुली आइलैंड जो कि सबसे बड़ा नदीय आइलैंड है वो भी असम में ही है। ये सारी बातें आपको असम से संबंधित याद रखनी है। नेक्स्ट अगर बात की जाए सूची मिलाने का काम है एंड इस तरह के क्वेश्चन आ जाए तो मैं आपको बताता हूँ किस तरह से सॉल्व करना चाहिए। आपको इन चारों में से अगर आपने हिस्ट्री अच्छे से पढ़ी है या थोड़ी भी पढ़ी है ना, तो आपको इन चारों में से कोई एक तो एग्जैक्ट याद ही होगा। जैसे मुझे अगर सही बताऊं तो वैसे मुझे सारों आते थे, लेकिन मैंने पहले ही देखा कि सहायक संधि जो है लॉर्ड सॉरी सती प्रथा का जो उन्मूलन था ना, ये लॉर्ड विलियम बेंटिक से संबंधित था, ठीक है। तो अब मैं ढूंढूंगा कि डी में थर्ड कौन सा है। डी में थर्ड ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये यहाँ पर चौथा ऑप्शन आपको नहीं दिख रहा होगा, एक सेकंड यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पर इस तरीके से आप लोग देख पाएंगे। तो इसी तरह से आपको मैच कर सकते हैं। मान लो आपको ये आता है कि सहायक संधि जो है सत्रह सौ अंठानवे में वेलेजली ने की थी, तो यहाँ पर ए में सेकंड ढूंढना है, ए में सेकंड नहीं है, ए में सेकंड नहीं है, दो ऑप्शन आपके कट हो गए। अब यहाँ पर ए में सेकंड यहाँ पर भी, ए में सेकंड यहाँ पर भी है, तो फिर आप लोग आगे देख सकते हैं कि और आपको कौन सा आता है। इस तरीके से सॉल्व करना है। वैसे मैं आपको बता दूं, लॉर्ड वेलेजली सहायक संधि 1798, डलहौजी ने की थी व्यापक हड़प नीति, आपको पता ही होगा है ना, हड़प नीति ये अठारह सौ तिरपन के आसपास में थे, जहाँ पर इन्होंने अगर बात की जाए रेलवे की भी स्टार्टिंग इन्होंने ही की। फिर कॉर्नवालिस अगर बात की जाए सत्रह सौ नब्बे के आसपास में थे, इन्होंने स्थायी बंदोबस्त करा था बंगाल में। फिर बेंटिक ने अठारह सौ उनतीस में जो है सती प्रथा का अंत करा था। तो ये सब बातें हैं, ऑप्शन चार बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे इनके बारे में ये डिटेल है। वेलेजली ने जो है चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध लड़ा था, सेकंड मराठा वॉर लड़ा था, डलहौजी वगैरह ने जो है ये आंग्ल सिख युद्ध लड़ा था। बाकी यही सब है डिटेल्स। नेक्स्ट अगर बात की किस कोशिकांग में डीएनए पाया जाता है, तो सूत्रगणिका में डीएनए पाया जाता है, आपको पता ही होगा। एंड बाकी साइंस के क्वेश्चंस को मैं इतने अच्छे से आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा। देखो कुछ भी चीज़ पढ़कर एक्सप्लेन करने में वो मुझे मज़ा नहीं आता है, सो I am sorry इसके लिए। बाकी ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, बट हाँ साइंस के क्वेश्चन में मुझे इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है जितना पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी या फिर करंट अफेयर्स में भी है, बट साइंस में अभी इतना नहीं है। तो ये आप लोग देख पाएंगे डीएनए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। गुणसूत्र पूछी जाए तो तेईस जोड़ी होती है। डीएनए की खोज किसने की थी? एटीन सिक्सटी नाइन में। एंड यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे काफ़ी सारी डिटेल्स हैं। साइंस के नोट्स मैं अभी अवेलेबल नहीं करवा पाऊँगा, लेकिन हाँ अभी आपको पता होगा पाँच सितंबर को आपको है ना, पाँच सितंबर को EXAM TAK के Telegram चैनल पे मैं आपको डिटेल्स बता दूंगा। वहाँ पर आपको पीडीएफ बंडल मिल जाएगा पूरा का पूरा। तो वो पीडीएफ बंडल अभी उसी पीडीएफ बंडल में आपको आने वाले टाइम में साइंस के भी मिलेंगे। अभी वहाँ पर जो है जीके टॉपिक वाइज सारे मिल जाएंगे, फिर जीके पूरा कंपाइलेशन जीके ई बुक भी मिल जाएगी वहाँ पर। उसके अलावा आने वाले फ्यूचर में वहाँ पर साइंस के भी क्वेश्चन ऐड कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये सब हैं, बहुत जल्दी वहाँ पर ऐड कर लिए जाएंगे। संयुक्त एक जो है इलेक्ट्रॉनिक युद्ध प्रणाली है, जिसको किसने विकसित किया है, तो यहाँ पर डीआरडीओ और इंडियन आर्मी ने विकसित किया है। ये अगर बात की सबसे बड़ी युद्ध परियोजना है यहाँ पर जो है एंड इलेक्ट्रॉनिक रूप से है। डीआरडीओ की बात की जाए तो नाइनटीन फिफ्टी एट में स्थापना हुई थी। समीर कामत जो हैं अभी इसके नए अध्यक्ष बने, ये आपको याद रखना इनका नाम Sameer Kamat ji. And Indian army की बात की जाए मनोज पांडे जो हैं इसके अभी अध्यक्ष हैं, तो ये भी याद रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, पंडित किशन महाराज जो हैं ये इनका संबंध किससे था? तो पंडित किशन महाराज जो हैं तबला वादक थे, आपको याद रखना है ये तबला वादक थे और वाराणसी बनारस घराने से आते थे, ठीक है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एंड इन सब पे EXAM TAK की हिंदी डॉट कॉम पर पोस्ट आ चुकी है, वीडियो बहुत जल्दी आ जाएगा। पोस्ट मैंने लिख दी है, आप जाकर पढ़िएगा जरूर। केरल में मोपला विद्रोह कब शुरू हुआ था? केरल में मोपला विद्रोह अगर बात की जाए तो ये शुरू हुआ था, आपको याद रखना है उन्नीस सौ इक्कीस में। बिल्कुल उन्नीस सौ इक्कीस में मोपला विद्रोह जो है ये केरल में हुआ था और मालाबार विद्रोह भी इसको कहा जाता है। और ये वहाँ के किसानों द्वारा जो है ज़मींदारों और ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ हुआ था और हालांकि इसको दबा दिया गया था उन्नीस सौ इक्कीस में ही, तो सक्सेसफुल तो नहीं रहा था, बट हाँ दस हज़ार के आसपास में लोगों की डेथ भी हो गई थी। मेनली आपको याद रखना मोपला विद्रोह कब हुआ था, तो उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ था।
वैसे इन सब पे भी काफ़ी जल्दी कुछ अलग से आने वाला है, जहाँ पर हम लोग इम्पोर्टेंट जो विद्रोह है, क्योंकि इंडिया में भी काफ़ी सारे संगठन आदिवासियों द्वारा विद्रोह हो चुके हैं और एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट है। एड्स के निदान के लिए जो है कौन सा परीक्षण किया जाता है, तो ये रहे चार option. Option four is correct option, ELISA test किया जाता है एड्स से बचने के लिए, तो ये आपको याद रखना है। एड्स की बात की जाए, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ये एचआईवी वायरस के कारण होता है, आपको याद रखना है, ह्यूमन इम्यूनिटी वायरस। यहाँ पर अगर बात की जाए तो इसके रोकथाम के लिए एलिसा टेस्ट जो है ना, ये एलिसा टेस्ट होता है, आपको याद रखना है। एचआईवी जब होता है ना तो शरीर में जो है संक्रमण से बचने के लिए हमारी जो मतलब प्रतिरक्षा प्रणाली है ना, ये बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, मतलब कोई भी बीमारी हमको बहुत आसानी से होने लग जाती है। इस कारण से फंगल, निमोनिया, टीबी वगैरह ये बहुत आसानी से हो जाते हैं, क्योंकि शरीर में प्रतिरक्षा प्रणाली जो है ना ये बिल्कुल ख़त्म सी हो जाती है। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट अगेन इस टाइप का क्वेश्चन जो है अगर आपने देखा होगा यूपीएससी जो एग्ज़ाम लेती है, सिविल सर्विसेज का छोड़ो, उसके अलावा अगर बात सिविल सर्विसेज में भी ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, बट हाँ एनडीए हो गया, सीडीएस हो गया, जहाँ पर भी यूपीएससी आई गई वहाँ पर ऐसे क्वेश्चन पूछती हैं। लेकिन आजकल एसएससी भी कहीं ना कहीं ऐसे क्वेश्चंस डालने लगी है। यहाँ पर पूछ रहे हैं एक्चुअल में एनटीसीए के बारे में, ठीक है। एनटीसीए जो है ये नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, तो 1972 के एक्ट के तहत एनटीसीए का गठन किया गया था, बिल्कुल सही बात है। एंड इसके अध्यक्ष कौन होते हैं, तो भारत के पर्यावरण मंत्री जो हैं ये इसके अध्यक्ष होते हैं। तो ऑप्शन एक और दो बिल्कुल करेक्ट है दोनों, इसलिए मैंने कहा आज के प्रैक्टिस सेट में काफ़ी तगड़े क्वेश्चन हैं। एनटीसीए के बारे में आपको बताता हूँ, इसका काम ही यही है टाइगर को कंजर्वेशन करने के लिए पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट करना, और इसी के तहत उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी। अभी भारत में 54 टाइगर रिजर्व हैं, आपको याद रखना है। एंड फिफ्टी फोर्थ कौन सा है, छत्तीसगढ़ में है, ठीक है, तिमोर पिंगला एंड गुरु घासीदास वाला टाइगर रिजर्व। इसके अलावा अगर बात की एनटीसीए की, तो यहाँ पर पर्यावरण मंत्री जो है अध्यक्ष होते हैं, पर्यावरण राज्य मंत्री उपाध्यक्ष होते हैं, और तीन संसद के सदस्य वगैरह भी इसमें मेंबर होते हैं। एनटीसीए ही टाइगर रिजर्व की घोषणा करता है। तो ये सारी की सारी डिटेल्स हैं, आप लोग यहाँ पर देख लीजिए। नेक्स्ट है, किस फिल्म ने ऑस्कर 2022 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो ऑस्कर 2022 नाइन्टी फोर्थ एकेडमिक अवार्ड ये कोडा फिल्म ने जीता है, आपको याद रखना है। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे। सो कोडा मूवी ने ये अवार्ड जीता है। ऑस्कर वगैरह ये सब आपको याद रखना है। ग्रैमी अवार्ड्स यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी एक व्यापारिक फसल नहीं है? ये एक काफ़ी सारे ऐसे हद तक क्वेश्चन हैं जो कॉमन सेंस से आप लोग करे जा सकते हैं। व्यापारिक फसल यानी कि उनका किसान ऐसे तौर पर कोई यूज नहीं करता, डायरेक्ट उनको सेल आउट करते हैं, या फिर उनका जो है पर्पज ही यही होता है कि उनसे प्रॉफिट कमाना है, वो खाने पीने या लाइक इन सब के लिए काम नहीं आती। लाइक कपास हो गया तो ये वस्त्र निर्माण वगैरह के लिए, टेक्सटाइल के लिए जाता है। जूट भी अगेन यही है। फिर है गन्ना भी, ठीक है। तो आलू जो है ना ये खाने के लिए भी, सब्जियों के लिए भी उगाया जाता है। तो आलू एक व्यापारिक फसल नहीं है, यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है। बाकी आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे फाइबर फसलें, खाद्य फसलें, यहाँ सब डिटेल्स दी गई हैं। तो यही सब है, मैंने आपको बता दिया है। काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो कॉमन सेंस वाले होते हैं। अब जैसे करंट अफेयर्स को गए तो यहाँ पर तो एग्जैक्टली आपको अगर याद है तो आप लोग कर लोगे। जैसे केंद्रीय पोत परिवहन मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने फरवरी 2022 में भारत की पहली वाटर टैक्सी कहाँ से शुरू की? तो यहाँ पर तो अगर आपको पता है तो ही आप कर पाएंगे, अदरवाइज़ नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको याद रखना है Mumbai is the correct option है। यहाँ पर मुंबई में इन्होंने फरवरी में इसकी शुरुआत करी थी, मुंबई और नवी मुंबई के बीच में, ठीक है, वाटर टैक्सी की शुरुआत करी थी। तो ये आपको याद रखना। सर्बानंद सोनोवाल असम से आते हैं, पहले खेल मंत्री भी रह चुके हैं, असम के सीएम भी रह चुके हैं, अभी जो है मंत्री हैं सेंटर में। नेक्स्ट है, किस वस्तु को दो देशों में ऐसी कीमत पर बेचने की प्रथा जो लागत से संबंधित न होने के कारणों से भिन्न होती है? ये इकोनॉमिक्स का टिपिकल क्वेश्चन है, जहाँ पर डंपिंग कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पर जो है ऐसी कीमत पर बेचने की प्रथा है जो उसकी लागत से संबंधित भी नहीं है, तो इन कारणों से डंपिंग कहते हैं। द्विपक्षीय व्यापार दो देशों के बीच में व्यापार होता है। बहुपक्षीय व्यापार कई देशों के बीच में अलग अलग तरह का व्यापार होता है। एंड वस्तु विनिमय तो आपको पता ही होगा, एक चीज़ के बदले में दूसरी चीज़ ले आना, ये पहले चलता था। तो काफ़ी एक हार्ड टाइप का क्वेश्चन है, मैंने भी यहाँ पर वस्तु विनिमय कर दिया था क्योंकि क्वेश्चन को सही तरीके से मैं समझ भी नहीं पाया था। नेक्स्ट है बीसवा क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन। नीचे दिए गए विकल्पों में उल्लेखित विदेशी यात्रियों में से भारत आने वाले सबसे पहले कौन थे? तो ये थे मेगस्थनीज। ये चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पे आए थे, यूनानी थे एंड 302 से दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व चार साल तक ये रहे थे। ये आपको याद रखना। इनकी पुस्तक वेरी इंपॉर्टेंट पूछी जाती है, इंडिका इनकी पुस्तक है, ये पूछी जाती है इंडिका, ठीक है। फायान वगैरह बात की, फायान आया था चंद्रगुप्त सेकंड के टाइम पे। इत सिंह आया था, ये भी बौद्ध धर्म का था, छः सौ इकहत्तर के आसपास में आया था एंड छः सौ दो से पचास के बीच में जुहान जंग नाम का ये चीनी बौद्ध भिक्षु था। तो ये चारों ऑप्शन वाले इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। हाँ, विदेशी यात्री इंपॉर्टेंट है, लाइक अगर बात की जाए काफ़ी सारे हैं, जैसे एक मोरक्को से आया था इब्न बतूता वगैरह, तो वो सब इंपॉर्टेंट है, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, फायान एंड मेगस्थनीज इंपॉर्टेंट है। हेनसांग आया था हर्षवर्धन के टाइम, तो ये सब याद है। मेरा स्कोर इस मॉक टेस्ट में पंद्रह पॉइंट पाँच रहा, तीन क्वेश्चन मेरे गलत रहे क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग काफ़ी तगड़ी है, जीरो पॉइंट पाँच की है, तो आपको देख पाएंगे आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, कितने क्वेश्चन गलत हुए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिए अभी के अभी। एंड फिर इस वीडियो को शेयर तो करिए, अदरवाइज ऐसी वीडियो सीरीज आगे कंटिन्यू नहीं रहेगी। तो जय हिंद, जय भारत।